हेलो एवरीवन, तो लग रहा है ना ये देखिए शानदार पोहा, इसे आप भी बहुत ही आसानी से और झटपट से बना सकते हो। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने एक भगोने में एक कप भर करके पानी ऐड कर दिया है और इसी में ऐड कर देंगे हम कच्ची मूंगफली और चार पांच काजू और साथ में एक हरी मिर्च। और इसे पाँच मिनट तक इसे बॉईल करेंगे, ज़्यादा समय तक बॉईल नहीं करना है, बस इसका कच्चापन कम हो जाए, बस इतना ही तक ही इसे बॉईल करना है। और बॉईल करने के बाद इसका जो है पानी हम निकाल देंगे कुछ इस तरीके से। ये देखिए कुछ स्पाइसेस हैं जैसे जीरा, राई, सौंफ और हींग। तो इसको हम क्या करेंगे, एक कढ़ाई में रिफाइंड ऑयल डालते हैं और उसमें ये सारे स्पाइसेस डाल देते हैं। बहुत आसान झटपट से बन करके तैयार हो जाता है। आप जो मार्केट में खाते हो ना पोहा, बिल्कुल वैसा ही बन करके ये तैयार होगा और उतना ही स्वाद लगेगा। तो इसमें मैंने कटी हुई प्याज ऐड कर दी है, साथ में ऐड कर देते हैं करी पत्ते, जिससे इसका स्वाद और भी अच्छा हो जाएगा। और इसे अच्छे से मिक्स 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 कर लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से। साथ में ऐड कर देंगे हल्दी। हल्दी भी ज़रूर ऐड करना है, इससे इसका हल्का कलर अच्छा आता है और स्वाद भी आता है। और इसके बाद इसमें हम जो उबाल करके रखे थे ना, पहले बॉयल किया था मूंगफली और जो है काजू, उसको भी इसमें ऐड कर देंगे और इसे भी मिक्स कर लेंगे। तो हरी मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार इसमें ऐड कर लेना। और इसे थोड़ा सा भुनने के बाद हमने क्या किया, तब तक पोहे को मैंने धो करके पहले से ही रखा था, दो तीन पानी से पोहे को धो लिया था। तो हम इसमें अब पोहे को भी ऐड कर देंगे। तो पोहे को इसमें ऐड करते देखिए मसाले अच्छे से पक चुके हैं। तो अब ये पोहे हैं जिसको मैंने अच्छे से धो करके रखा था और ये अच्छे से फूल भी गए हैं, तो इसको हम इसमें ऐड कर लेंगे। और इन सारे जो पोहों को खूब अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसके जितने भी स्पाइसेस पड़े हुए हैं वो सारी चीज़ें इसमें अच्छे से मिल जाएं। ये देखिए हल्के हाथों से अलट पलट करके अच्छे से इसे मिक्स करना है। और मिक्स करने के बाद इसमें हम ऐड कर लेंगे थोड़े से शुगर। शुगर से ना इसका स्वाद और भी अच्छा हो जाएगा। तो इसमें हम ऐड कर लेंगे शुगर। ये देखिए कुछ अच्छे से पहले मिक्स हो गया है ना। तो अब इसमें हम जो है एक बड़ी चम्मच यानी आधी कटोरी भर हमने लिया है, छोटी सी कटोरी है, उसमें एक चम्मच भर का शुगर है, उसे ऐड कर देंगे। साथ में स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर लेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे ताकि अच्छे से ये मिक्स हो जाए पूरे पोहे में अच्छे से। ये देखिए कुछ इस तरीके से अलट पलट करके मिक्स कर लेंगे। अब इसके स्वाद को बैलेंस करने के लिए और स्वाद को और अच्छा बढ़ाने के लिए आप इसमें ऐड कर देना नींबू का रस, जिससे इसका स्वाद और भी अच्छा हो जाएगा और बहुत अच्छा स्वाद आएगा। तो मैं इसमें ऐड कर देती हूँ आधा कटा हुआ नींबू का रस और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखा कितना आसान और झटपट से बन करके पोहा तैयार हो जाता है। और ये पोहा ना आप बच्चों को टिफ़िन बॉक्स में भी दे सकते हो, लंच बॉक्स में भी दे सकते हो, क्योंकि बच्चों को तो ये पसंद आना ही आना है और बड़ों को तो पसंद आता ही है। तो ये देखिए कितने अच्छे से और झटपट से बन करके तैयार हो गया। और आप इसे जो है नमकीन डाल।